पुरानी चूड़ी कार्डबोर्ड से बनाए एकदम नया अनोखा शुभ लाभ क्राफ्ट। दिवाली और किसी भी त्यौहार के लिए एकदम परफेक्ट क्राफ्ट। हेलो दोस्तों, मैं हूं नरेंद्र दिल्ली इंडिया से। craft.pocket पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। चूड़ियाँ तो हम सभी के घरों में होती हैं, तो बस कुछ पुरानी चूड़ियों को इकट्ठा कर ले। मैंने एक साइज और एक समान मोटाई की छः चूड़ियाँ ली हैं। इसके साथ ही पुराना कार्डबोर्ड भी ले लिया है। चूड़ी को कार्डबोर्ड पे रखकर बाहर की तरफ आधे इंच पे निशान लगा ले। इन्हें फ्लैश कट काट लें। इसका साइज करीब चार इंच आया है। ये साइज चूड़ियों के साइज के हिसाब से छोटा या बड़ा हो सकता है। ये वॉल पुट्टी है जो किसी भी हार्डवेयर की दुकान पे आराम से 40 से 45 रुपए किलो मिल जाता है। पैक के पीछे देखने से क्लियर है कि ये काफ़ी हद तक सेफ है, जो अन्य ब्रांड में नहीं मिलता। वॉल पुट्टी में पानी मिलाकर बहुत ही बढ़िया और सॉफ्ट डो बना सकते हैं। डो बनाने का लिंक डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध है, ना मिले तो मुझे इनबॉक्स करें। डो बनाते वक्त की सारी सावधानियां भी डिस्क्रिप्शन में मेंशन है, उन्हें भी ज़रूर पढ़ें। ये डो चार घंटे तक ही चलते हैं, तो ज़रूरत के हिसाब से बनाएं और काम करते वक्त इसे गीले कपड़े या फिर पॉलीथीन में लपेट कर रखें। अलग से एक बाउल में वॉल पुट्टी, फेविकोल और थोड़ा सा पानी मिलाकर स्मूथ पेस्ट तैयार कर लें। चिपकाने का सारा काम हम इसी से करेंगे। सबसे पहले चूड़ी को गोल शेप के ठीक सेंटर में चिपका लें। ये काम सभी सेट्स पे करें और थोड़ा सा ड्राई होने दें। डो से छोटे-छोटे कंचे के आकार के राउंड शेप बनाएं। इन्हें चूड़ी के बाहर आउटर एरिया में चारों तरफ चिपकाते चले जाएं। पहले एक सेट पे कंप्लीट करें, फिर सारे सेट पे यही तरीका अपनाकर चिपका लें और अच्छी तरह ड्राई होने दें। ये ड्राई कितनी देर में होता है ये इसकी मोटाई पे निर्भर करता है। धूप में जल्द सूखता है और छाया में थोड़ा टाइम लग जाता है। जैसे ही ये ड्राई हो जाता है तो डो से पतले कॉइल बनाएं, चूड़ी के अंदर ठीक सेंटर में चिपका लें। चिपकाने का सारा काम हम वॉल पुट्टी पेस्ट से करेंगे। चक्र में जैसी तिलियां होती हैं ठीक उसी तरीके से कॉइल को चिपकाते चले जाएं। एक बार में पूरा ना चिपकाएं, पहले थोड़ा गैप रखें, ड्राई होने दें, फिर गैप में भी चिपकाकर कंप्लीट करें। छोटे वाले गोल शेप पे मैंने वॉल पुट्टी पेस्ट से टेक्सचर दिया है। ये ऑप्शनल है, आपको टेक्सचर पसंद है तो दे सकते हैं, नहीं तो प्लेन ही रहने दें। किनारे की साइड में भी वॉल पुट्टी को फिल करें और टेक्सचर को ड्राई होने दें। एक अलग से कार्डबोर्ड पे चूड़ी के अंदर वाला साइज का निशान लगाएं। अंदर अच्छे स्टाइल में शुभ लाभ लिखें, चाहे तो गूगल से रेफरेंस ले सकते हैं। ये एमसील है, सबसे छोटा पैक दस रुपये का, किसी भी हार्डवेयर स्टोर या स्टेशनरी शॉप पे आसानी से मिल जाता है।
इसमें से दो पाउच निकलते हैं, दोनों को मिलाकर एक ब्लैक कलर का क्ले बन जाता है। कार्डबोर्ड पे राइटिंग के ऊपर टेलकम पाउडर का कोट करें ताकि एमसील ना चिपके। एमसील से पतले कॉइल्स बनाए। ये काम आप मोल्डेड क्ले या फिर शिल्पकार क्ले से भी कर सकते हैं, पर वो थोड़ा महंगा पड़ता है। चॉइस आपकी है। राइटिंग को फॉलो करते हुए ये शुभ लाभ को आकार दें। थोड़ा बहुत अंतर होता है तो होने दे। एमसील का डो 15 से 20 मिनट तक सॉफ्ट रहता है, उसके बाद हार्ड होना शुरू हो जाता है। तो कोशिश करके 20 मिनट के अंदर सारा काम ख़त्म कर लें। एमसील से काम करते वक्त अपने हाथों में टेलकम पाउडर लगाना ना भूलें। इन्हें कंप्लीट करें और कम से कम दो घंटे तक ड्राई होने दें। आइए कलर की शुरुआत करते हैं। मनपसंद एक्रेलिक कलर से कलर शुरू करें। आप चाहें तो ऑयल पेंट या फिर पोस्टर कलर भी कर सकते हैं। एक्रेलिक कलर का दो या तीन कोट करें। एक कोट को ड्राई होने दें, फिर दोबारा कोट करें। अपने आप शाइनिंग आ जाती है और वार्निश की ज़रूरत नहीं पड़ती। यहाँ प्रयोग किए गए सभी कलर्स के नाम और नंबर डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध है। शुभ लाभ को गोल्ड या सिल्वर या किसी भी ब्राइट कलर से कोट करें। सूखने के बाद एक बार रख कर देख लें, फिर इन्हें फेविकोल से चिपका लें। इन्हें भी अच्छी तरह ड्राई होने दें। कट मिरर है तो उनका भी कहीं यूज़ कर सकते हैं। ये लेसेस या बॉर्डर दुपट्टे मैचिंग सेंटर जैसी दुकान पे 10 से लेकर 30 रुपये मीटर के हिसाब से आसानी से मिल जाता है। इन्हें चार या पाँच इंच लंबे साइज में छः टुकड़े काट लें। कोई भी सॉफ्ट टॉवल पे क्राफ्ट को पलटकर सावधानी से रखें। थोड़ा फेविकॉल और थोड़ा एमसील से बॉर्डर को चिपका लें। सारे सेट्स पे चिपका कर इन्हें अच्छी तरह ड्राई होने दें। ये चौड़े वाले बॉर्डर जो मुझे तीस रुपये का एक मीटर मिल गया, इस इसे एक बार नाप कर सभी गोल वाले सेट्स को रखकर अनुमान लगा लें। इसके साथ ही दो दो सेट्स के बराबर कार्डबोर्ड का मजबूत टुकड़ा काट लें। बॉर्डर को पलटकर सभी टुकड़ों को सेट कर लें। बीच में थोड़ा गैप रखें। टुकड़ों पे पहले फेविकोल लगाएं, फिर एमसील का दोनों तरफ पैच लगाएं। इन टुकड़ों को अपनी जगह चिपका लें। तीनों टुकड़ों को चिपकाकर अच्छी तरह ड्राई होने दें। किसी भारी चीज़ से इन्हें दबा दें ताकि ये जल्दी से सेट हो जाए। अब आप गोल वाले शुभ लाभ और बाकी शेप्स को इसी तरीके से चिपकाकर ड्राई कर लें। चिपकाते वक्त शुभ लाभ सीधा है या उल्टा है इसका ध्यान रखें। साथ में गोल वाले शेप के बीच में गैप कितना रखना है इसका भी ध्यान रखें।
ये पतला तार जो आसानी से मुड़ जाता है, तार नहीं है तो थोड़ा मोटा वाला धागा भी ले सकते हैं। इसे गोल वाले शेप के ठीक सामने हैंगर की तरह बनाकर एमसील से चिपका लें। ये कुछ प्रॉप्स हैं जो शायद चूड़ी में बांधते हैं। राखी के ठीक लास्ट दिन ये मैंने लिया था, काफ़ी सस्ता में मिल गया था। अगर आप art and craft करते हैं तो आपको थोड़ा जागरूक रहना पड़ता है। इस तरह के डेकोरेशन आइटम सस्ते में कैसे मिले ये भी सोचना पड़ता है। इन्हें भी एमसील से चिपका कर सेट होने दें। ये दो घंटे में अच्छी तरह ड्राई होकर सेट हो गया है, तो इसे सावधानी से पलट लें। दोनों किनारे और बीच में ये अभी भी खाली लग रहा है, तो ये हाथ में बांधने वाला धागा है। इसके फूल को निकालकर फेविक्विक से जहां खाली स्पेस है वहां चिपका लें। तो दोस्तों, पुरानी चूड़ी और कार्डबोर्ड से बना शानदार शुभ लाभ क्राफ्ट बिल्कुल तैयार है। घर के किसी भी डोर पे लगा दे, शानदार दिखेगा। कार्डबोर्ड के बीच में गैप की वजह से ये आसानी से फोल्ड होकर कहीं भी ले जा सकते हैं। टांगने के लिए छोटे वाले कील का इस्तेमाल करें क्योंकि ये भारी है। अगर धूल मिट्टी जम जाए तो ड्राई ब्रश से या फिर गीले कपड़े से साफ करें। तो देर किस बात की, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन भी दबा दें ताकि हर नया क्राफ्ट वीडियो आप समय पे देख पाएँ। खुश रहें, सुरक्षित रहें, क्राफ्ट करते रहें। आप देख रहे थे मेरा channel craft pocket.